डीजे को हराकर युविका अपने परिवार के साथ गई अपने घर पर। जैसे ही वो घर के अंदर गई तो सामने गार्गी आ गई। वो युविका और उसके परिवार वालों से कहती है कि घर के अंदर जाने से पहले मेरी लाश पे से गुजरना होगा।
गा।
गार्गी की ये बात दादा बाबू सुन लेते हैं और गार्गी के सामने बंदूक रख देते हैं और बोलते हैं, गार्गी से अगर तुम्हें यही मंजूर है तो कर लो अपनी मर्ज़ी की और मार लो खुद को।
गा।
गार्गी बंदूक उठाकर खुद को खत्म करने के लिए तैयार हो जाती है। तभी गार्गी का पति धनराज आकर उसे रोक लेता है।
है।
दादा बाबू गार्गी और धनराज को उसी सर्वेंट क्वार्टर में रहने के लिए बोल देते हैं, जिसमें डीजे ने युविका के परिवार वालों को रहने के लिए मजबूर किया था।
वहाँ।
वहाँ जाने के बाद गार्गी का दिमाग सटक जाता है और वो पानी का मटका तोड़ देती है। युविका नील को फ़ोन करती है, मगर फ़ोन नहीं लग रहा था नील का। फिर जब युविका ईशा से पूछती है तो ईशा रूम में भेज देती है युविका को जहाँ पर नील था। युविका जब रूम के अंदर जाती है तो देखती है कि चारों तरफ़ बलून ही बलून और लाइट ही लाइट लगे हुए थे। फिर जब नील और युविका एक दूसरे के सामने आते हैं तो दोनों एक दूसरे को देखने के बाद एक दूसरे के ख्यालों में खो जाते हैं। दोनों एक दूसरे से अपने दिल की बात बोलते हैं। नील ने आखिरकार युविका से कर दिया अपने प्यार का इजहार कर दिया युविका को प्रपोज।
यू.
युविका से डीजे और उसकी फैमिली का अभी तक ठीक से पीछा ही नहीं छूटा था कि उसकी लाइफ खराब करने के लिए एक और फैमिली आ गई है सेम डीजे की फैमिली की तरह।
डी।
डीजे तो युविका का ही कज़न था, मगर ये लोग आउटर है जो तलवार से। अब युविका का सामना डीजे से नहीं बल्कि तलवार फैमिली से होगा। पता नहीं युविका आखिर कब अपनी फैमिली के साथ सुकून के पल जिएगी। वो सुकून के पल अभी मिले ही थे कि फिर से एक फैमिली सुकून छीनने आ गई है।
देख।
देखते हैं युविका और दादा बाबू क्या करते हैं तलवार फैमिली के साथ।